हमीरपुर में सांसद मोबाइल सेवा लाभार्थी सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इस मौके पर सांसद अनुराग ठाकुर ने प्रयास संस्था के उन लोगों को सम्मानित किया जिन्होंने इस कार्यक्रम को सफल बनाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। सांसद अनुराग ठाकुर ने सदस्यों को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया। सांसद अनुराग ठाकुर ने कहा कि हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में तीन महीनों में 18,000 लोगों के स्वास्थ्य जांच के साथ दवा भी वितरित की गई। उन्होंने कहा कि प्रयास संस्था ने अपने स्तर पर इस तरह का प्रयास किया जो काबिले तारीफ है।
हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में प्रयास संस्था के द्वारा जो घर घर तक जांच उपचार का कार्यक्रम चलाया जा रहा है, अस्पताल की सुविधा चलाई जा रही है। 18,019 पेशेंट्स की जांच और उपचार तीन महीने से कम समय में किया है और दवाइयां भी मुफ्त में दी हैं। आज उन लोगों को सम्मानित किया गया जिन्होंने जन जन तक दवा, जांच, उपचार की सुविधा पहुंचाई है। मैं उन लोगों का आभार प्रकट करता हूं जो प्रयास संस्था से जुड़े हैं कि आम आदमी को गांव में बैठे को, चाहे वो शंकरी देवी हो, रिखी राम जी हो, एक सौ सौ साल के, 109 साल के, 102 साल के, इन लोगों को भी कई वर्षों तक अस्पताल में जाने का मौका नहीं मिला। अब अस्पताल इनके घर द्वारा आया तो ये अपनी जांच करवा पाए। सत्तर फीसदी महिलाओं ने अपनी जांच करवाई है, एक नया रिकॉर्ड है। नहीं तो सरकारी अस्पतालों में बाकियों में 35% से ज़्यादा महिलाएं नहीं पहुंच पाती। गांव-गांव में सुविधा पहुंची तो महिलाओं ने सबसे ज़्यादा लाभ उठाया है। मैं सौभाग्यशाली समझता हूं कि इस कार्यक्रम की शुरुआत की और प्रयास ने इसको जन-जन तक पहुंचाया, उनका बहुत आभार प्रकट करता हूं।
वहीं पिछले आठ दिनों में लगातार बढ़ रहे पेट्रोल और डीजल के दामों पर सांसद ने बयान देते हुए कहीं न कहीं बचने की कोशिश की। उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी के लिए अंतर्राष्ट्रीय बाजार और तेल कंपनियां जिम्मेदार हैं। उन्होंने इतना ही कहा कि राज्य सरकार चाहे तो टैक्स कम कर सकती है। इतना कहकर उन्होंने चुप्पी साध ली।
राष्ट्रीय दामों पर अब पेट्रोल डीजल के दाम सुनिश्चित होते हैं, तेल कंपनियां उसको निर्धारित करती है, सरकार नहीं करती। हाँ, राज्य की सरकारें अगर चाहें तो अलग-अलग राज्यों में टैक्स कम कर सकती हैं। रेलवे लाइन का पहले बेसिक सर्वे हो गया, फिर करोड़ों रुपए खर्च करके फाइनल लोकेशन सर्वे हो गया, बजट में प्रावधान कर दिया गया और इसी साल से इसका निर्माण कार्य भी शुरू हो जाएगा। ये भी एक बड़ी खुशी की बात है।